Hello everyone, welcome back. मैं मधु और आज का टॉपिक है poem C*ck Crow by Rosemary Dobson. Okay, तो first of all happy new year everyone. और ऐसे वीडियोस अच्छे लगते हैं, इन्फॉर्मेटिव हैं तो channel subscribe कर लो। Rosemary Dobson, इनका बर्थ हुआ था 18 जून 1920 को सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। इनकी डेथ हुई थी 27 जून 2012 को कैनबेरा ऑस्ट्रेलिया में। रोजमेरी ये ऑस्ट्रेलियन पोएट थी और इलस्ट्रेटर, एडिटर और एंथोलॉजिस्ट थी। ओके, तो पोएम स्टार्ट करते हैं। Stanza 1, wanting to me myself alone between the lit house and the town, I took the road and at the bridge turned back and walked the way I did come. यहाँ पे मैं पहले ही बता दूँ, एक वुमेन की बात हो रही है, ठीक है। अकेले रहना चाहती है, अपने आप को टाइम देना चाहती है। वो हाउस से टाउन तक का सफ़र तय करती है, पहले रोड से फिर ब्रिज से, और फिर वहीं से वो वापस आ जाती है। मतलब ये जो अपने डोमेस्टिक काम है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसको छोड़ना चाहती है, थोड़े ही समय के लिए सही, बट छोड़ना चाहती है, इसीलिए वो बाहर जाती है वॉक पे। Stanza 2, three times I took that lonely stretch, three times the dark trees closed me round, the night absolved me of my bonds, only my footsteps held the ground. Absolved मतलब बरी, जैसे किसी इल्ज़ाम से बरी कर देना। ये जो वुमेन है वो अपने बॉन्ड से, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से कुछ खास खुश नहीं है, तो इस अक्सर वो अकेली जगह, खाली जगह चली जाती है जहाँ डार्क ट्रीज भी हैं। थ्री टाइम्स जो ये रिपीटेशन है, कमिटमेंट, रिस्पॉन्सिबिलिटी को छोड़ने का इंडिकेशन है। अब वो रात में अपने आप को सारे बॉन्ड से, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से फ्री मानती है, सिर्फ पैर ही ग्राउंड को छू रहे होते हैं। यहाँ पे जो ये थ्री टाइम्स है और ये जो पोएम का टाइटल है ये बिबिकल स्टोरी का एक लिंक है।
C*ck Crow,
यहाँ पे थोड़ा सा ब्रीफ में बता देती हूँ। जीसस क्राइस्ट जो थे, उनको एक पीटर थे, उनके डिसिपल थे, उन्होंने जीसस क्राइस्ट को तीन बार मना किया था कि वो उनको जानते नहीं हैं। और ये बात जीसस क्राइस्ट ने पीटर को पहले ही बोली थी कि तुम मुझे तीन बार डिनाई करोगे, मेरे अस्तित्व को डिनाई करोगे मुर्गे की बांग से पहले। Stanza 3, my mother and my daughter slept, one life behind and one before, and I that stood between denied their needs in shutting to the door. अभी यहाँ पे काफ़ी कुछ कनेक्टेड है स्टोरी से जीसस क्राइस्ट की, because जैसे पीटर ने क्राइस्ट को तीन बार डिनाई किया, वैसे ही इसकी जो मदर है, मतलब जो वुमेन है, वो अपनी फैमिली को डिनाई कर रही है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को डिनाई कर रही है। वो अपनी माँ को और अपनी बेटी के बारे में सोचती है, देखती है। एक उससे पहले की लाइफ है, एक उसके बाद की लाइफ है, और वो इन सब चीज़ों को डिनाई करना चाहती है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को डिनाई करना चाहती है। Stanza 4, and walking up and down the road, knew myself separate and alone, cut off from human cries, from pain and love that grows about the bone.
जब वो अकेले होती है तब वो अपने को अच्छे से समझ पाती है, जैसे ह्यूमन क्राई से, पेन से, इन सब चीज़ों से वो दूर रहती है। तब उसके अंदर जो प्यार होता है वो बोन के लिए होता है, मतलब एक तरीके से वो खुद से होता है। Stanza five, too brief allusion thrice for me I heard the cock crow on the hill and turned the handle of the door thinking I knew his meaning well. अभी थोड़े समय के लिए जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से वो भागना चाहती थी, वो उसके लिए एक एल्यूजन था, उसके लिए एक भ्रम था। अब जैसे जीसस क्राइस्ट के स्टोरी के टाइम पे जैसे,
जैसे जो मुर्गे ने बांग दी थी पीटर के डिक्लाइन के टाइम पे, वही चीज़।
पीटर के डिक्लाइन के टाइम पे वही इसको कनेक्ट किया है। मुर्गे की बांग सुन के जैसे पीटर समझ जाता है जो जीसस क्राइस्ट ने भविष्यवाणी की थी उस बारे में, वैसे ही वुमेन को भी अंदाज़ा हो जाता है कि जो उसकी लाइफ है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो यही है उसकी फैमिली के साथ। ओके, तो ये वीडियो यहीं पे कंप्लीट हो गया। जैसा भी लगा है कमेंट करके बताओ, अच्छा लगा है तो लाइक करो। Thanks for watching, see you next time, bye bye.